Hello friends, welcome back to my channel Hulk ultimate rider. मैं आपका दोस्त राज और एक नए वीडियो के साथ आपके सामने। सबसे पहले तो भाई उन सभी लोगों को, सारे दोस्तों को, सारे भाइयों को जो भी मेरे वीडियो को देख रहे हैं और सब्सक्राइब किए हैं, दिल से धन्यवाद। और आप लोग से ये गुजारिश है, चैनल पे बने रहें और किसी भी तरह का इन्फॉर्मेशन चाहिए गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड, खासकर मैं तो रेलवे में पोस्टेड हूँ तो उससे भी रिलेटेड किसी भी तरह का चाहिए तो कमेंट करें, किसी भी तरह का इन्फॉर्मेशन चाहिए कमेंट करें, मुझसे जितना बन पाएगा मैं बताऊँगा। और जो नए देख रहे हैं, अगर आप लोग कंपटीशन लेवल से हैं, कंपटीशन में हैं, तैयारी कर रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। किसी भी तरह का गवर्नमेंट जॉब का जो भी नोटिफिकेशन आएगा या कोई भी हेल्प हो पाएगा मैं आप सबों को दूंगा, बताऊंगा। तो भाई वो जो लाल वाला सब्सक्राइब बटन है उसको क्लिक कर दे जो नए हैं, और जो पहले से हैं वो लाइक करें, शेयर करें। चलिए आज शुरू करते हैं लोको पायलट। मैं अभी मैं जो देख रहा हूँ, मैं वीडियो जो बनाया हूँ उसमें loco pilot, assistant loco pilot की जॉब को लेके बहुत ज़्यादा सब उत्साहित है, बहुत अच्छी बात है। तो उसमें जो क्वेश्चन आ रहा है कि क्वालिफिकेशन क्या चाहिए और कैसा क्वेश्चन आएगा, क्या एज होगी और और भी कुछ कुछ क्वेश्चन सब हैं, तो उससे रिलेटेड जो जो मैं फेस किया हूँ, जो मैं खुद अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगा आप लोगों से। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात भाई, ये आप लोग दिमाग से हटा लीजिए, गवर्नमेंट सेक्टर में मैक्सिमम जितने एप्लीकेशन अप्लाई करते हैं लोग, एप्लीकेशन डालते हैं, जो रिक्वायरमेंट होती है क्वालिफिकेशन की, ऐसा कुछ नहीं है कि आप टॉपर हों और या बैक बेंचर जिसको बोलते हैं वैसा हो, मतलब कि लूज़र हो, ऐसा कुछ नहीं मायने रखता है। आप बस पास हो, चाहे वो टेंथ हो, इंटर ट्वेल्थ हो या ग्रेजुएशन हो, पास हो मैक्सिमम में। कुछ कुछ में आता है, अगर आप देखेंगे तो एट्टी परसेंट नाइन्टी परसेंट में तो सिर्फ पास ही मांगता है, आप पास होना चाहिए, ठीक है। जो स्कूल लेवल या कॉलेज लेवल का जो एजुकेशन होता है ना या पढ़ाई, वो और अभी का जो कंपटीशन लेवल का पढ़ाई में बहुत अंतर है मेरे भाई। यहाँ पर ऐसा ऐसा लोग है, ऐसे ऐसे मेरे दोस्त भी हैं, मैं खुद आप लोग के सामने हूँ एक एग्जांपल, ठीक है। ये क्या एग्जांपल मैं बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो सब में बताऊंगा। सबसे पहली बात है कि जो स्कूल के टाइम में जो आपका पीछे रहता था, रैंक में पीछे रहता था, उन लोगों को मैंने देखा है कंपटीशन और टॉप होकर अच्छे अच्छे जगह पोस्ट में बैठे हुए हैं, एसएससी एसएससी के थ्रू अच्छे अच्छे पोस्ट में बैठे हुए हैं, ठीक है। और जो टॉपर लोग थे, आज भी मैं देखता हूँ चौराहे चौराहे पे बैठे हैं, तो कोई के कोई दुकान में काम कर रहा है, तो कोई पॉलिसी लेके घूम रहा है, ऐसा ऐसा है जो टॉपर लोग है भाई, साफ मैं बता रहा हूँ। तो कोई मायने नहीं रखता है कि आप स्कूल और कॉलेज में टॉपर थे या लूजर थे, कोई मायने नहीं रखता है। फेल जो थर्ड डिवीज़न आया हुआ है, सप्लीमेंट्री दे के भी जो पास किया है, वो भी नौकरी कर रहा है और आज के डेट में अच्छा खासा माल उठा रहा है गवर्नमेंट जॉब में। तो चलिए शुरू करते हैं।
I T I अपना ए एल पी को लेके, पहले ए एल पी का मैं बात करता हूँ। ए एल पी जो हम लोग उत्साहित है सब, मैं खुद ए एल पी में पोस्टेड हूँ। तो ए एल पी में मिनिमम क्वालिफिकेशन है टेंथ प्लस I T I, ठीक है। टेंथ में कोई मायने नहीं रखता कि आप थर्ड डिवीज़न है या पास होके सप्लीमेंट्री दिए हुए हैं, ठीक है, कोई मायने नहीं रखता है, बस पास होना चाहिए। दूसरी बात कि I T I होना चाहिए, टेंथ प्लस I T I या टेंथ प्लस डिप्लोमा, ठीक है, ये होना चाहिए। फिर बीटेक, बीटेक वाले तो हैं ही भाई, वो लोग तो हैं ही, कर ही सकते हैं। ये मैं मिनिमम बता रहा हूँ। तो ये कर सकते हैं कौन, tenth, tenth plus I T I, tenth plus diploma और बीटेक, ठीक है, ये लोग भर सकते हैं। साथ में आपका अगर टेंथ प्लस टू जो है, अगर आप मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री साइंस लेकर अगर पढ़ाई किए हैं, यानी I S C किए हैं, तो वो लोग भी रहेंगे, तो वो लोग ड्राइवर नहीं कर सकते लेकिन टेक्नीशियन कर सकते हैं। टेक्नीशियन का फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, अप्लाई, अप्लाई, अप्लाई कर सकते हो लोग। जो I T I है, डिप्लोमा है टेंथ के साथ, बीटेक वाले एमटेक वाले तो हैं ही, बीटेक वाले भी हैं ही, साथ में जो ट्वेल्थ किए हुए हैं साइंस के साथ, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के साथ, वो टेक्नीशियन भी भर सकते हैं। ये क्लियर हुआ। अब है एज का बात भाई, एज जो है एटीन, एटीन से लेके थर्टी तक जनरल के लिए, अठारह से लेके तीस साल तक आप फॉर्म भर सकते हो। फॉर्म जो भी डेट देगा कि इतने तारीख तक आपका अठारह साल या तीस साल, अठारह साल कंप्लीट हो जाना चाहिए और तीस साल से ओवर नहीं होना चाहिए। एक जो भी डेट रहेगा फॉर्म निकलने के समय, वैकेंसी निकलने के समय, ये हुआ क्लियर। ओबीसी वालों को तीन साल का छूट मिलता है, यानी उनका तैंतीस साल, थर्टी थ्री ईयर्स हो गया, वो thirty year years thirty three years तक भर सकते हैं। फिर आता है एस सी एस टी, ठीक है, इन लोगों को पाँच साल का छूट मिलता है, यानी पैंतीस साल तक की उम्र तक वो भर सकते हैं। जो भी डेट रहेगा, एज ऑन डेट जो रहेगा वो भर सकते हैं उस डेट तक। अब आता है भाई <coughs> कि आ, क्या इसके लिए पढ़ाई किया जाए। पढ़ाई जो मैं किया हूँ वही मैं बताऊंगा भाई, कोई मैं एक्स्ट्रा नहीं बताऊंगा। अभी का नो डाउट अभी का कुछ सिलेबस थोड़ा बहुत वास्ट हुआ है, यानी कि जैसे अभी क्या है टफ हुआ है नो डाउट। मैं देखा हूँ पिछले बार का जो क्वेश्चंस वगैरह देखा हूँ, तो पहले से जो हम लोग एक टाइम पे था उस समय से अभी थोड़ा टफ हो गया है। ऊपर से दो दो एग्जाम शायद ले रहा है, C B T one C B T two, ऐसा ऐसा करके, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम तो हुआ है नो डाउट, थोड़ा सा टफ हुआ है। लेकिन भाई क्या है ना, जैसे हम लोग जिस जब इस जिस समय एग्ज़ाम दिए उसके पहले जो भैया लोग जो हम हमारे सीनियर थे, हम लोग भी सीनियर के आ, क्या बोलते हैं साथ रह के ही उन लोग को देख के ही हम लोग प्रेरित हुए हैं तो नौकरी कर रहे हैं। तो उन लोग जब बोलते थे कि भाई तुम लोग का समय थोड़ा वास्ट हो गया है, थोड़ा सा टफ हो गया, हम लोग का समय थोड़ा ईजी था। तो समय का या क्या है ना, जैसे प्रकृति भी तो रंग बदलती है या प्रकृति भी बदलती है, टफ होते जाती है, उसी तरह है ये भी है। और आप लोग हो उस लायक ठीक है, इसलिए टफ हो रही है। टेंशन मत लो, तैयारी करो कि निकलोगे, ये फिक्स है। जो तैयारी करेगा वो निकलेगा, जो अच्छे से पढ़ेगा, सिर्फ दिखावा के लिए नहीं, घूमने के लिए नहीं, जो पढ़ेगा। तो बात करते हैं कि क्या पढ़ें। जो मैं पढ़ा था, मेरे पास जो वैकेंसी निकलने के पहले मैं एक टारगेट लेके मैं रेलवे का तैयारी कर रहा था, ठीक है, रेलवे का तैयारी कर रहा था। तो नॉर्मल जीके, जीएस, ठीक है, करेंट अफेयर्स, ये आपका मैथ, रीजनिंग, ये सब मैं डेली प्रैक्टिस होता था, डेली प्रैक्टिस मैं करता था। एक ग्रुप होता है, हमारा ग्रुप था, ग्रुप में बैठ के बीस पंद्रह लोग, ऐसे पंद्रह बीस लोग करीब, हम हमारे ग्रुप में तीस चालीस लोग थे, तो कभी कभी नहीं भी आए तो बीस पच्चीस हो जाते थे। ऐसे ग्रुपिंग होके शाम में हम लोग पढ़ते थे, ऐसा होता था, ठीक है। तो उसमें हम लोग जो है नॉर्मल जीके, जो से अगर कोई भी अदर कंपटीशन में बैठे तो निकाल सके, ऐसा जीके वगैरह पढ़ता था। जैसे ही वैकेंसी आया 2014 में वैकेंसी आया था, तो वैकेंसी आने के बाद जो टेक्निकल क्वेश्चन, जैसे आप लोग बोल रहे हो टेक्निकल क्वेश्चन, तो भाई टेक्निकल क्वेश्चन में जो मैं पढ़ा था उसमें फिटर, फिटर का, इलेक्ट्रिशियन का और आपका मैकेनिकल्स का, ये कुछ कुछ क्वेश्चन मिल के मिक्स करके ही आता है। तो एक बुक था उस समय, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पूछा हुआ, उसमें सॉर्टेड करके था वो। और फीटर का, इलेक्ट्रिशियन का अलग से मैं बुक लिया था। अब बुक का नाम मुझे याद नहीं है, वो मैं देखूंगा, अगर कभी हो तो शेयर करूंगा। वो बुक को मैं अलग से जब फॉर्म फिलअप किया, तो हम जब फॉर्म फिलअप किया तो नो डाउट ये चार से पाँच महीना तो फिक्स हमारे पास है ही, नो डाउट। तो उस समय मैं उसको शुरू किया था कि डेली का एक घंटा दो घंटा जो भी है अपना पर्सनल पढ़ता था, ग्रुप में भी डिस्कस करता था, ऐसा होता था। तो अभी से अभी हमारा एग्ज़ाम आने वाला है, अभी फॉर्म नहीं आया है, अभी से आप टेक्नीशियन में घुसोगे तो थोड़ा सा ना दिमाग होच-पोच होगा। आप नॉर्मली अभी जो है, जैसे आप जो लोग, कुछ लोग होंगे ग्रुप डी का भी फॉर्म भरे होंगे, कुछ होंगे जो एनटीपीसी का भी होगे होगा, अगर आप वो लोग सब अगर टेक्नीशियन अभी से पढ़ोगे तो गड़बड़ा जाओगे। तो नॉर्मल जो तैयारी है कंपटीशन का वो शुरू करो, करते रहो, ठीक है। मैथ, रीजनिंग वगैरह देखो, क्वेश्चन जीएस वगैरह देखो, करेंट अपना नॉर्मली देखते रहो, जो मैगजीन है वो एक मंथ महीना का आता है वो देखते रहो। जैसा ही फॉर्म आने का डेट अनाउंस हो जाएगा, आप टेक्नीशियन टेक्निकल क्वेश्चंस के लिए प्रिपेयर करो, ठीक है। उसमें क्या है ना, छूटेगा भी नहीं और होच-पोच भी नहीं होगा, और करेंटली पढ़े रहोगे सब अपडेट रहेगा। जीएस में आप जितना भी महासागर है तो कुछ ना कुछ तो इधर उधर होगा ही, तो उसको अभी से करते रहो, ठीक है। ये मेरा, मेरा पैटर्न था, मैं इस तरह से तैयारी किया था। फिर जैसा सी बी टी टू आएगा, सी बी टी टू का सिलेबस के अनुसार जैसे पढ़ाई होगा किया जाएगा। और अगर कुछ अलग होता है, जैसे वैकेंसी आने के पहले कुछ मुझे न्यूज़ मिलेगा, मैं आप लोगों को पहले से इंतला कर दूंगा, पहले से ही बता दूंगा आप लोगों को कि आप उसको उस हिसाब से प्रोग्राम को चेंज करो। लेकिन अभी फ़िलहाल आप लोग अगर टेक्नीशियन टेक्निकल क्वेश्चंस देखना है देख सकते हैं, लेकिन उसके लिए प्रेशर ना लें। नॉर्मल क्वेश्चन के लिए ही पढ़ें, नॉर्मल जीएस जीके आपका मैथ रीजनिंग करें, ठीक है। जैसा वैकेंसी आएगा शुरू कर सकते हैं, नॉर्मल पढ़ सकते हैं, ज़्यादा टफ टेंशन नहीं लें। और अदर जैसे एक जो लोग में एक खामी है यार, अभी मुझे भी ख़राब लगता है, कुछ कुछ लोग हैं जो सिर्फ एक ALP, ALP को पकड़ के बैठे हुए तो मुझे ALP में ही जाना है। भाई देखो, कंपटीशन में हो ना तो जितने भी फॉर्म आते हैं मेरे भाई सब भरो, सारे के सारे क्वेश्चन, सारे के सारे जिसमें आप एलिजिबल हो सारे फॉर्म भरो। इससे कुछ नहीं हुआ, ठीक है। ज्वाइन करना नहीं करना जो है ना वो सेकेंडरी है, प्राइमरी क्या है ना, आप फॉर्म भरो, एग्ज़ाम दो। अरे कुछ नहीं तो कम से कम आपका जो है ना ये एक्सपीरियंस होगा, एग्ज़ाम में बैठने का एक्सपीरियंस होगा, किस तरह का क्वेश्चन आता है वो पैटर्न, क्वेश्चन का पैटर्न आप समझोगे। फिर क्या है ना, आप जब पढ़ोगे तो समझ जाओगे कि किसको पढ़ना है किसको छांटना है। ये सबसे बड़ा बात है। पढ़ना तो बहुत कुछ है यार, लेकिन उसमें क्या पढ़ना क्या नहीं पढ़ना ये समझना भी एक कला है। वो आपको एक्सपीरियंस के थ्रू ही आएगा, कोई बता देगा घोल देगा तो नहीं समझ में आएगा जब तक आप नहीं समझ पाओ। आप अगर एक बार, एक बार समझ गए ना क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, फिर तो यार टेंशन ही नहीं है, आपको खुद लगेगा क्या कॉन्फिडेंस आ जाएगा, यार ये है पढ़ने वाला, ये नहीं है पढ़ने वाला। ये समझना भी बहुत बड़ी बात है। तो जितने भी फॉर्म आते हैं आप ऑनलाइन देखते रहो, बहुत तरह का अलग अलग सेक्टर है, जैसे भेल गेल ये सब भी है। मैं खुद बताऊँ, A M D, A M D परमाणु संरक्षण ऐसा विभाग है, उसमें मैं भरा था, जो हैदराबाद में उसका हेडक्वार्टर है सर, तो मैं भरा था। ये इस तरह का तीन चार फॉर्म में भरा था जिसमें मेरी मेरी कोई हो भी गई थी सिलेक्शन, ठीक है। लेकिन वही मैं इधर ड्राइवर का भी दिया था, तीन तीन जगह से मेरा निकला ड्राइवर के लिए, लोको पायलट के लिए, और घर के पास नौकरी मिल गया तो इधर उधर जाने का क्या इतना दूर। तो ये आपका प्लस पॉइंट है। लेकिन एग्ज़ाम दो, जितने भी वैकेंसी जिसमें आप बैठ सकते हो, फॉर्म भर के बैठ सकते हो एग्ज़ाम के लिए, एग्ज़ाम दो। ज्वाइन करना नहीं करना है सेकेंडरी है, पहले एग्ज़ाम दो। हो सकता है कि जब निकल जाए आपको पता चले कि हाँ ये इससे बेटर ये है, तो ज्वाइन कर सकते हो। नहीं भी किया तो जब तक इधर नहीं हो वहाँ ज्वाइन करो, फिर इधर आ जाओ, लेकिन फॉर्म भरो भाई, पहले एग्ज़ाम का एक्सपीरियंस आएगा आप लोगों को। और जो आपका अभी का जो ALP का अभी तो वैकेंसी का जो सारे लोग पूछ रहे हैं कि वैकेंसी कब आएगा, वैकेंसी कब आएगा, मैंने लास्ट वीडियो में बताया था वैकेंसी जो है, वैकेंसी का ऐसे अभी तक कोई अपडेट नहीं है, ठीक है। और ऐसा भी नहीं है कि वीडियो वैकेंसी नहीं आएगा, ALP असिस्टेंट लोको पायलट का वैकेंसी अब नहीं आएगा, प्राइवेट कर दिया गया, ये सब अफवाह है। प्राइवेटेशन जो हो रहा है वो अलग है। लेकिन जो हमारा ALP का है, ALP loco pilot, loco pilot को प्राइवेट करना है बहुत मुश्किल है मेरे भाई, बहुत मुश्किल। आप थोड़ा सा एकदम छोटा सा लॉजिक लगाओ, तेजस चल रहा था ना, क्या स्थिति हुआ, चल रहा है क्या अभी, क्या कंडीशन हुआ लॉकडाउन में या अभी, सिंपल साफ समझ गए हो क्या बोलना चाह रहा हूँ। तो लोको पायलट या पूरी तरह से रेल को प्राइवेट करना आसान नहीं है, खासकर loco pilot, assistant loco pilot, इन लोगों का जॉब जो प्राइवेट हो जाएगा, ऐसा दिमाग से उतार दो। होगा भी ना, होगा तो नहीं, मुझे तो नहीं लगता यार, आप किसी से भी पूछ लो ना, नहीं बोलेगा। होना बहुत मुश्किल, बहुत मुश्किल है, क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी है यार, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है ये गवर्नमेंट जॉब वाले लोग ही कर सकता है, ये याद रखना भाई। तो क्योंकि प्राइवेट में क्या होता है ना, मान लो जितना प्रेशर है ना, जितना जो भी है, तो कुछ ऐसा होगा ना, हटा यार चल देगा, क्या क्या होगा उस कंडीशन में। इसलिए बहुत तरह सा, बहुत तरह का बात है, ये कभी नेक्स्ट वीडियो में या किसी उस तरह का वीडियो बनेगा तो मैं शेयर करूँगा। अभी फ़िलहाल आप लोग जान लो कि प्राइवेटेशन जो है ये हमारे ALP में अभी इफेक्ट नहीं होने वाला है, टेंशन मत लो। वैकेंसी आएगी, अभी तक कोई अपडेट नहीं है, लेकिन मुझे लगता है, जैसा मुझे लगता है, बाहर भी देख रहा हूँ जो हाव भाव, उससे लगता है कि 22 के लास्ट लास्ट या 23 में तो आना ही है। जैसे बताया था ना चुनावी माहौल, पिछला वीडियो में बनाया था, देख लो, उसमें भी मैंने बोला था चुनावी माहौल जो है शुरू होने वाला 2023 में, 24 में है ना, तो 23 से शुरू हो जाएगा, अभी से शुरू हो जाएगा, कहीं कहीं देखने मिल जाएगा। तो जब चुनावी माहौल आता है तो भाई कैसे बनेगा, कुछ तो करना होगा ना, तो इसका असर पड़ेगा, इसका असर कहीं ना कहीं पड़ेगा और निकलेगा। लेकिन वैकेंसी बहुत है, लार्ज वैकेंसी है यार, हम लोग जो ड्यूटी कर रहे हैं ना, तो लोड है, लोड हमारे पे है, तो वैकेंसी निकलेगा, टेंशन मत लो। जिस तरह से मैं बोला अभी पढ़ाई करो उसी तरह से, क्वालिफिकेशन के लिए टेंशन मत लो। अगर आप एक बार में मैट्रिक में पास नहीं हुए, दो बार में, तीन बार पास हुए हो, काफ़ी है। आईटीआई होना चाहिए। ट्रेड का, ट्रेड तो भाई एनसीवीटी होना चाहिए, एनसीवीटी होना चाहिए। फिटर हो, आपका इलेक्ट्रिशियन हो, इलेक्ट्रॉनिक्स हो, मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रॉनिक्स में कुछ और भी आ जाते हैं, आपकी ऑटोमोबाइल्स हो, तो ये बस एनसीवीटी होना चाहिए। एनसीवीटी हुआ तो आप हो जाओगे, एलिजिबल हो जाओगे, फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। टेंशन मत लो, पढ़ाई करो, चुपचाप पढ़ाई करो, लगो, और जैसे ही वैकेंसी आएगा, कुछ भी अपडेट होगा मैं बताऊंगा। अगर आपको कुछ पूछना है, कुछ बताना है, या किसी कुछ भी लगता है कि हाँ ये मेरे से गलत हो गया, या आप लोग चाहते हैं कि हाँ और भी कुछ बताएं, तो कमेंट सेक्शन में जाए कमेंट करें। किसी भी तरह का गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड कुछ भी हो, जितना मुझसे बन पाएगा आप लोग को बताऊँगा। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, और जो जो मेरे सब्सक्राइबर हैं उसको भी धन्यवाद, और जो नए देख रहे हैं भाई धन्यवाद, और साथ में वो सब्सक्राइब बटन क्लिक कर दो, भाई को प्यार दे, प्यार का भूखा आपका भाई।